देश के सबसे प्रसिद्ध मेलों में से एक सूरजकुंड मेला अपनी अलोकिक छटा से हस्त शिर्पकला और सास्कृतिक विरासत से हर साल फरवरी में रूबरू करवाता है सुरजकुंड मेले का इंतिजार शिल्पकार से लेकर कलाकार तक सब बड़ी बेसबरी से करते हैं देश के सभी राज्यों की कला सरस्कृती से लेकर खानपान तक का आनन्द सुरजकुंड आकर लिया जा सकता है देश ही नहीं अब विदेश कलाकारों के ले भी मेला एक बड़ा मंच बन गया है पहली बार साल 1987 में देश के समर्थी एवं विविदिता को एक मंच पर प्रदर्शित करने के उदेशे से मेले का आयोजन क्या गया था उसके बाद साल दर साल सुरजकुंड में अनूठा संगम सजने लगा सुरजकुंड का नाम यहां दसवी सदी में तोवर वंश की राजा सुरजपाल द्वारा बनवाए गए एक प्राचीन रंग भूवी सुर्यकुंड से पड़ा था इस मारक का निर्मान सुरे देवता की अराधन करने के लिए किया गया था और यह यूनानी रंग भूवी से मेल खाता है मेला वास्तव में शांदार इस मारक की प्रश्ट भूवी में आयूजित भारत की सांस्कृतिक धरोहर की भवेता और विवितिता का जीता जागता प्रमान है